दोस्तों दोस्तों मैं हूं DRX-80 के लाही और आप देख रहे हैं True Medical आज का हमारा टोपिक है एंटिबाइटिक्स और एंटिवाइरल ड्रग के उपर यानि एंटिबाइटिक्स और एंटिवाइरल टेबलेट में क्या फर्क होता है कौन सी टेबलेट किस काम आती है इसी के बारे में आज हम बात करेंगे बहुत इंपोटेंट टोपिक है बहुत ज़्यादा काम आने वाला है तो सभी Medical Student ध्यान से देखे और पूरी जान करे ले पर उसे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल ऐकन को भी दबा दे क्यूंकि हम सभी Medicine को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे अंटिबाइटिक्स क्या होता है अंटिबाइटिक्स ड्रग या अंटिबाइटिक टैबलेट वो टैबलेट होती है जो बेक्टीरे की ग्रोथ को रोकती है या फिर बेक्टीरे की ग्रोथ को किल करती है ऐसी affiliate को antibiotic tablet बोलते हैं इसका काम होता है बेक्टिरेल इंफेक्शन को treat करना बेक्टिरियल इंफेक्शन जैसे urinary tract infection, throat में कोई infection, nose में कोई bacterial infection, blood में infection, lungs में कोई bacterial infection इस तरह के बहुत सारे bacterial infection में antibiotic tablet काम करती है अब वो antibiotic tablet कौन सी होती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ Like, Mass F Plus tablet, Giphy tablet, Ciplox tablet, Norflux tablet इस तरह के बहुत सारी antibiotic tablet होती है जो की bacterial infection के treatment में यूज की जाती है अब हम जानेगे antiviral या antivirus के बारे में antiviral tablet वो tablet होती है जो virus infection को ठीक करती है ऐसी tablet antiviral tablet होती है जैसे सर्दी जुकाम हो जाता है या फिर स्वाइन फुलू, बर्ड फुलू, हर्पीस वाइरस इस तरह के viral या virus infection में antiviral tablet काम करती है और मैं आपको antiviral tablet का नाम भी बता देता हूँ जैसे एसी कलोविर, वाइरोविल 500, हर्पीस टेबलेट इस तरह की tablet antiviral infection में काम करती है यानि bacterial infection में antiviral tablet यूज की जाती है बहुती सिंपल तरीके से मैंने आपको antiviral tablet के बारे में बता दिया है वीडियो अगर अच्छी लगिया है तो वीडियो को like share करें और चैनल को भी subscribe कर दें करें करें